नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर बठिंडा पुलिस ने नाजायज असला सप्लाई करने वाले एक आरोपी को किया काबू चार पिस्तोल वा कार्थूस की अबरामत जालंदर के घई नगर रोड पर स्थित ब्यूटी पार्लर में गन पॉइंट पर लूट की वार्दात को दिया गया अंजाम दो मुबाइल वन नकदी लेकर लुटे रे हुए फराज जालंदर के लम्मा पिंड पुल के पास छोटा हाती अन्यंतरित वोकल ट्रेक्टे ट्राली से टकराया चालक ने कर रखा था नशा और अब हल चल विस्तार से बठिंडा पुलिस ने नाजायज असला सप्लाई करने वाले एक आरोपी को ग्रिफतार किया है इस समंद में जानकारी देते हुए बठिंडा की SSP जे एलन नचेलियन ने पत्रकारों को बताया कि पकड़े गया रोपी की पहचान मोहित कुमार निवासी तलवंडी साबों के तौर पर हुई है जो दूसरे राच्यों से नाजायज असला पंजाब लाता था जिसे बठिंडा पुलिस ने ग्रिफतार करने में सफलता हासल की है उन्होंने पताया कि मोहित कुमार को संतपुरा रोड नजदीक सरहिंद नहर से नाजायज हत्यारों सहित काबू किया गया है वैं ये हत्यार अपने जानकार कुलदीब सिंग निवासी लेले वाला रोड तलवंडी साबों पठान कोट को देने जा रहा था नाकाबंदी के दोरान उसे चार पिस्तोलों और कार्तू सहित काबू किया गया है जबकि कुलदीब सिंग की ग्रिफतारी होनी बाकी है परात्मिक पूछताच के दोरान मोहित कुमार ने बताया कि वैं ये असला मध्यपरदेश से खरीदता था और पंजाब के अलग-अलग जिलों में सप्लाई करता था उन्होंने बताया कि आरोपी को माननी अदालत में पेश कर तीन दिन का रिमांड हासिल किया गया है रिमांड के दोरान आरोपी से गहनता से जांच की जाएगी उन्होंने बताया कि मोहित कुमार के खिलाफ पहले भी तीन मामले दर्ज हैं मोहित कुमार नाम की क्रिमनल नूँ साड़े पोलिस ने जुरुपता रिकिया कि तल्वंडी के रहने वाले हैं इन्न तो चार बतलीबोर पिस्टल और दस बतलीबोर दे राउंड आसी ब्राहमत किते ने मोहित कुमार नाल एक कुल दीप सिंग है वो सन्म्हों वांटड है फिलाल कुल्दीप सिंग आरस्ट नहीं हुए हैं जो मोगित कुमार हैं एंड़ी पीस केस से विचे इननी पेला 10 साल सजा वो चुकी है और 4 साल इननने सजावी कटिया उस तों बात हाई कोड़ों विचे इनननों रिलीफ मिली है उनने कुछ दिन पहला इननने जैल से बाहर आया और इन्होंने फिर इम्मिडियेटली वेपन सप्लाई दी इस आक्टिविटी इन्होंने शूरू करता यह जड़े वेपन हैं अतियार इन्होंने मत्य प्रदेश में इंदूर से लेके आएं इस चीज़ को जो अभी पर्टिकुलर यह केस है इधे विचे भी सनू जो इंफ्र दूरान उसके साथ काम सीख रही लड़की दुकान में में मौजूद इस दोरान लुटेरों ने दुकान में घुस कर वारदात को अंजाग दिया। ब्यूटी पारलर की मालकेन मोनिका ने बताया कि मास्क पहने एक युवक पारलर में दाखिल हुआ जबकि उसका एक साथी बाहरी खड़ा था। उन्होंने लड़की के माथे पर पिस्तोल रखकर सामाल लेने की मांग की। इस दोरान लुटेरों ने दुकान से दो मोबाइल वह कुछ पैसे लेकर वहां से फरार हो गए। जिसके बाद उन्होंने इसकी सूचना पुलिस को दी। वहीं मौके पर पहुंची थाना भारगव कैम्प के पुलिस मामले की जाच में चुट कि अधियों दो बंदी एक बार एक अंधर ही नियुक्त रखिए कना जो वह था सारा कुछ काड़ा दे मेरी मेरी अच्छ वहां पर दे ऐक आया कि उन्हें पहले एक मुंड़ उत्रे आं अगया अगया दूर या दूजा अंदर आया नि दूजा अदर आए अगया इन्गया पर जो उन्हें मास्ट पाया था ही तब लेकूट दिनी हो दी कि पारेज़ा काप सरती है कि संडे नुमें तर बार निंग आई जी पॉन एक साथ में साथ में साथ में आई इसी कि तब रेडियो मेक अप करना है कि भी शादी लगांग हम जिया ते मैं आई एक लड़का आया और फो खो लेडिया जुट से पैसेज इमन्ठ की और ते माने जो पैसे जी जी पंछाग जाता आई गया उले है जा लुट पॉन एक है नदो दो पोन कह रहे है कि अन्ड़की काम जिक्शा शिफिती है उघ उन्दार ने तो दून बार ती बार रहे है सब्स्क्त आजिए जानंदर के लम्मा पिंड पुल के पास एक गाड़ी की ट्रेक्टर के साथ टकर होनी के कारण भीशन हाथसा हो गया मिरी जानकारी के मुताबिक गाड़ी चालक नशे में गाड़ी की में माल लोड कर हुश्यारपुर से जानंदर की और आ रहा था कि लम्मा पिंड पुल के पास उसकी गाड़ी ट्रेक्टर ट्राली के साथ जाटक रही वहीं मौके पर मौझूद लोगों ने बताया कि यह दुरगटना बड़ी भ्यानक थी चार से पांच ट्रेक्टर लोड किये बड़ी ट्राली यहां पर खड़ी थी कि अचानक पीछे से आया छोटा हती की सीधे उस ट्राली के साथ टकर हो गई यह टकर इतनी भीशन थी कि छोटा हती का आगे का भाग बुरी तरह से चकना चूर हो गया और छोटा हती चालक उसी गाड़ी में फस गया लोगों ने ये भी बताया कि छोटा हाथी गाड़ी चालक ने किसी तरह का नशा किया हुआ था जिसके कारण उसकी गाड़ी का बैलंस बिगड़ गया मौके पर मौजूद लोगों ने ये भी बताया कि यह दुरगटना इतनी भ्यानक थी कि गाड़ी चाल को उसकी गाड़ी से निकालना बड़ा मुश्किल हो गया था और सोभाग्य वश्य इस दुरगटना में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है छोटा हाथी चाल को सिर्फ मामूली खरों चाही है जिसका इलाज वहां से कुछ दूरी पर मौजूद डिस्पेंसरी में कर दिया गया है और वे अपने घर चला गया है देखने वाली बात यह है कि इतना बड़ा एक्सिडेंट होने के बाद भी वहां पर कोई भी पुलिस करमचारी नहीं पहुंचा हलांकि मौके पर मौजूद लोगों ने बताया कि उन्होंने चार से पांच बार सो नंबर पर फोन कर इसकी शिकायत भी करवाई थी जालंदर से पंकट शर्मा की रिपोर्ट जालंदर के 66 फीट रोड पर पड़ते कार लेकर आए व्यक्ति की कार में अच्छानक आग लगी और देखते ही देखते पूरी कार में से आग की लप्टे उठने लगी कुछी देर में जलती कार में धमाका भी हुआ जिसके बाद इसकी सोचना पुलिस और दमकल विभाग को दी गई इस मौके पर कार चालक परमिंदर ने बताया कि वह अर्बन अस्टेट फेस टू का रहने वाला है और कोनट खोला तो कार को एकदम से आग लगी वहीं इस घटना समंधी चौंकी इन चार्ज विक्टर ने बताया कि उन्हें सूचना मिली थी कि कार को आग लग गई है जिसके बाद वे मौके पर पहुंच गए उन्होंने बताया कि किसी व्यक्ति को कोई शतीर नहीं पहुंची है लेकिन कार जलकर राख हो गई है जानंदर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट सिर्फ रेड लाइट आरे सिगी के जड़ा टेंप्रेचर हो हाई है गड़ी ता मैं वाजिवना नटी तेकान को दी दिख्की नटी पैने होना दी कि कान अग्ट कोई दी तुसी कोई डिया कि जिम्रेंग डिया कि गड़ी रोग की है मैं बाहर में वाले पादिटा का ने थ अच्छा जी सिर्फ कारता की चल लिया सका अच्छा जैस्ट दास्मेंट पहला भाटा लगा नादी ना लिया से ने मुलाजम एदर सीगे गस्त कारें सीगे पहले मुलाजम आए उसी जिए नहीं वर्म की दाम है डोमेंट जैथे आ गया कि अधरों इभी मंगवाई कि उसना बाद साराइका मोट इचाद लिया को यह जी गलबानी किसे रहा जानी नुकसान नहीं हुआ इचानक लगी है अधरों इचानक लगी है इसी उससे पता लगा कि एक सश्यार फटी रोड ते कार नुअग लगी है अधरों इचानक लगी है अधरों इचानक लगी है फरजी कंपनी बनाकर लोगों के साथ लाखो रुपेयों की ठगी करने वाले सोना व्यक्तियों के खिलाफ बठेंडा के थाना केंट में मामला दर्च होने के बाद गृफतारी को लेकर बड़ी संक्या में भारतिये किसान यूनियन सिद्पूर की और से थाना केंट का घहराव किया गया इस मौके पर पिडितों ने बताया कि कुछ लोगों द्वारा फर्जी कंपनी बनाकर सौफ्ट्वेर में लाखो रुपे इनके इन्वेस्ट करवाई गये और बाद में इन पैसों को निकलवा कर कंपनी बंद कर दी गई जिसके बाद उनकी और से इन लोगों के किलाफ धोखा दड़ी का मामला दर्ज करवाया गया पर पुलिस द्वारा इस मामले में किसी भी व्यक्ति की गिरिफतारी नहीं की गई जिस कारण मजबूरन उन्हें भारती किसान यूनियन सिद्वपुर को साथ लेकर थाना केंट का घहराव करना पड़ा वहीं भारती किसान यूनियन सिद्वपुर के रेशम सिंग ने बताया कि इन लोगों के साथ ठगी सबंदी पुलिस प्रशासन की और से चाहे मामला दर्ज कर लिया गया है पर पुलिस द्वारा इन लोगों को गिरिफतार नहीं किया गया उन्होंने कहा कि फिलहाल ये संकेतिक धरना देकर ठाना केंट का घहराव किया गया है अगर दोशियों को गिरिफतार नहीं किया गया तो वह SSP दफ्तर का घहराव करेंगे तो वहीं दूसरी तरफ ठाना केंट के इंचार्ज SHO परम पारसिंग चाहन ने बताया कि पुलिस करके रहे हैं कर रहे हैं सी के कोश बंद्याने मिलके फर्जी कंपड़ी मिलाई उदे वेचे बहुत सारी लोकाने निवेस्ट मेंटा की थी हैं उदे सवांदे वेचे नती अक्दूबर नू ठाना केंट वेके मकदमा दर्जू हो गया पर नती गस्तोबाद इनना समां परस्ते परसास ने बलों कोई चारा जोई निकीती जा रही इसलिए ऐसी सारा मसला सिदू पर जूनियन देते आनविच लिया के सिदू पर जूनियन दिए गुवाई दे बेचे एज़राता नासी लगाया अच्छा किने कादा काम सीया किने ठकी मारी है नहीं यह ठकी अच्छा करा के ते मतलों वेंका दीतना थे नाड थोड़ा जाओ थे विच बाद मनाफा देंदा जेड़ा लाल चिंदा ने लोकां दता सीगा जिए ठकी मारी यह पैंसे बाफसनी कार दे उना चकर तरना किटे भी जगा लगजे उना चकरो ठावरू क्योंके परशाचने परशाचने कारना में जे करदा जिए कि किसे ब्यागती नहीं सनमाई ताह जैसी मजबूरी बास इस मासले नू लाइक को जिने ठकी मारी यह नू गरफदार क्राउन लेली एक ठाने के ता रहना दता जिए शाटे कुल एफ़ाइर दर जोईजी एक्सो क्वांजा नंबर न जी दे विच्छों तेंता अन्नोन बाकी जो है सटे कुल बाई नेम ने कोल ठगी है दे विच्छक बंदयाने दे विच्छ सौट्फियर वगरा कोई बनाके जांए पनाके उदे विच्छ अकाउंट दे विच्छ पैसे पहुंदे शी लोकानू लाल्ज देंदे शी के तो पंजाब के नराई मामलो सबंदी मंत्री कुलदीप सिंग धालीवाल जानंदर के सेंट सोल्जर केंपस में नराई पंजाबियों के साथ मिलन कारीक्रम के दौरान पहुंचे इस मौके पर द्वाबा शेतर से समन्दित जिलों के नराई की शिकायतें भी सुनई जिसके बाद कैबिनेट मंत्री कुलदीप सिंग धालीवाल ने नराई की शिकायतों को सुनने के बाद उनके निप्टारे के लिए मौके पर मौजूद सिवल और पुलिस प्रशासन के सीनियर रिदिकारियों को निर्देश भी दिये। जालंदर से हल्चल के लिए सुदेश भगत की रिब। मेरे को तिन मतराले सीगे खेतिवाडी मैक मां पिंडू बुकास थे पंचैती राज थे नराई मामले सदार पगवान सिंभान जी ने तंजाब दे मुक्वांति जी ने मैक में में नू तहड़ी सेवा का नवासते रिते हैं पर अशी पहला नोमाइक में लिए काफी जदो जायत किती है साताठ में ने वीण भैसे जोंद है बड़े हैं उदों दे बहुत सारे अन्नाराई वीड़े वखफख दे आं प्ल दैया हैं उननादे मसले बहुत कर दे हैं एंननाराई परह्वास थे जिननने देशा मदेशा अपने पंजाब ली बड़ियां अब रासां कीती हैं पंजाब नू बचाओं ली बड़ी हिम्मत लाई है इन अब आस तेक प्रोग्राम जड़ा है वो शुरू कीता जावे असी जल्दी एक कहना रही मामले दुते पॉल्सी भी पंजाब सरकार दी लाके आ रहें लगबागो ड्राफ्ट होगी थोड़ा जा रहा गया नवे साल देवे चोवी लाके हम आगे और आज जा देश पंक्से देवेच मेरे नाल साड़े मान जोग डिप्टी स्विकर साथ रोडी साथ एमले साथ साथ सदा बरकास सेंग जी कतार पोतों चीमा साथ साथ बाकी एमले साथ भी घृँड़ा प्रामले साथ सदाने लेता है कोई पार्टी बाजी दा मसला निसावनु क्या कि कोई भी पार्टी देना सब्दत विट्यार कोई इत्यायों यह जने साथे प्रामाने वसले उननों अपपा हल करी हैं वूरी दुनिया ने दर्वाजे खोले यां जीने पले लि लागी हैं यह बहुत एक खदरनाग है अंदेडा पंजाब देच पैदा हुए तो अजदी मीटिंग देच साड़े सुखिबार जी कनेड़ा तो मनेंदर गेल जी बली जी अजी सिंग पठ्थल जी कैलिफ हो दिया तो बहुत सारे लोग को साड़े आया चाल साथ सदा सताम से करनाटक के हासन चुला के निवासी नाग राज गोड़ा जोकी 3 दिसंबर 2017 से साइकल परदेश का भ्रहमन कर रहे हैं इस दोरानवे करनाटक से महराश्टर, महराश्टर से गुजरात और कच बॉडर से राजस्तान गए जहां पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से मिले जिसके बाद हर्याना से पंचाब का भ्रहमन किया और ही माचल से उत बंगौल की यात्रा करेंगी मुंबई में वे सोनुसूद और दिल्ली में मनोच तिवारी से भी मिल चुके हैं इसके इलावा ओल इंडिया यूथ कॉंगरेस के अध्यक्ष श्री निवासन से भी मिले जालंदर से हल्चल के लिए सुदेश भगत की रिपोर्ट कि कहां से आया आप मैं करनाटक से आया हूं मेरा नाम नागराज गोडा है असन शेहर का हूं अब यह यात्रा में डिसेंबर सी दो हजार सक्रा से किये जैगे और इस यात्रा करनाटका महराष्टरा गुजरात राजस्तान हरियाना पंजाब इमाचर उट्ट्राकन धिली उ मैं अभी पंजाब आया हूं हमारा जनादर सिटी में इस यात्रा का मकसद क्या है आजकल हमारा जेश में आतंकवाद बार्डर का चकर अमीरी गरीभी जात्वाद इस तरह में पच्पन से देख रहा हूं अब सब जानते हो अब परसो भी महराष्टरा करनाटका का बार्ड इंप्रूम्मेंट ट्रस्ट द्वारा लतीफ पुरा पर बुल्डोजर चलाने के बाद लोग अपने घरों से बेगर हो गए वहीं उनके खाने पीने के लिए कई संस्थाओं ने अपने हाथ आगे बढ़ा दिये उन्हीं में से एक संस्था है ओम आशा चैरिटेबल ट्रस्ट ये ट्रस्ट किसी और का नहीं बलकि शहर के मशहूर नेशनल हाईवे पर स्थित हवेली के मालिक सतीश जैन का है इस ट्रस है इसकी खासियत यह है कि ट्रस्ट का पूरा भोजन देसी घी में बनता है तो वहीं इस भोजन को परोसने से पहले इसका टेंपरेचर चक किया जाता है जालंदर से पंकज शर्मा की रिपोर्ट जिदो मेंनों पता लगा है करने जी थे लोग करतों बेकर हो गई है तो मांच बड़ा दुख होया ते मेरा सेवा दा है असी मदर फादर दे नाम दा ट्रस्ट लाने है मंडी रोड दे विचे जिद्धे असी पांजर पे दे विच खाना मोहिया कराने देसी के अदा बने है जिदो तक वाई गुरू दा प्रमात्मा दा हुकम होएगा रोज शामी जड़ी हैगी और सेवा होंदी रेगी और सेवा दे विच की दिता जा रहे है आज जिदा मतरपनीर चावल है जी कल्म छोले कुल्चे होनगे जी परसोईदा डेली मिनू चेन होएगा बठेंडा की धोबियाना बस्ती में खाली प्लाट में एक नौजवान बिहोशी की हालत में पाया गया था जिसके बाद वहाँ पर लोग ही कठा हो गए उनकी और से सहारा कलब और पुलिस को इसकी सूच ना दी गई लेकिन पुलिस के आने से पहले ही कुछ नौजवान उस बिहोश पड़े नौजवान को उठा कर ले गए गई तलब रहे कि इस प्लाट में पहले भी नशे की ओवर डोस के कारण नौजवान की मौथ हो चुकी है महला निवासियों का कहना है कि इस प्लाट में हर रोज नशेडी बैठ कर नशा करते हैं उनके महले में सरे आम नशा बिक रहा है और बहुत से नौजवान नशे की लपेट में हैं इस मौके पर पहुंचे सहारा कलब के कारेकरता विक्की कुमार और एस साई चरंजीत सिंग ने बताया कि उन्हें सूचना मिली थी कि महला दोबियाना के खाली प्लाट में एक नौजवान बिहुशी की हालत में पड़ा है लेकिन वैं उनके आने से पहले ही उठकर चला गया था सब्सक्राइब करें लिए तो बियाना बचाओ एक्शन के में टीदा परदान है जदो जोड़ों भी समय समय मतावक्त सरकारा या पुर्दा ने इस थे इननों उजाड़ मियां कोश्चा किती है असी उन्हादा नों प्रट्रस्ट कीता है लोका लामन करके थे थे थोड़े सब्सक्राइब कर रही घरेलों महलाओं ने अपने शोग को अब कारोबार के तोर पर अपना लिया है इस दोरान पत्रकारों से बाच्चित करते हुए कारोबारी महिलाओं ने बताया कि लगबग चार वर्ष पहले उसने एक कुत्ते को खरीदा था जिसके बाद उसकी मिटिंग करवा कर बच्चे प्राप्त किये गए शोग के तोर पर लाए गए या कुत्ते भी अच्छी देखबाल होने के कारण उनकी एक अलग दिखावट में लोगों को अकरशित करना शुरू कर दिया और बड़ी संख्या में लोग उसके पास कुत्ते खरीदने के लिए आने लगे धीरे धीरे उसने कुत्तों का कारोब कर रही है क्योंकि एक बार बच्चा होने पर 45 दिन बाद ही इनकी सेल की जा सकती है और इनकी देखबाल भी करनी पड़ती है जिसके लिए इंजेक्शन आधी लगवाने पड़ते हैं 45 दिनों से पहले इने इंजेक्शन नहीं लग सकता अगर इनकी अच्छी तरह से प्रफ़ते देख़ए जिए दाउकर उन्युक्त ना मेरे लिए व्युक्त सब्सक्राइबं डॉप से रही होने का डर बना रहे दो इनकी ना इनकी ना दिख़्ए जो इसे पर लोड़का नों शॉप होंदा अगा उसी कर वेला वी जड़ते नहीं जाक्ता कोई मुल नी पहले जी बोल्टे मुंडे चलाओंदे से अजकल कुडियां बहुत चला रहे हैं शॉक पर किसे नों भी हो सकते हैं करूबर बना ले हम पूशी इसनुँदी हम जी हुन सोच देखो जी कर अग्या बदिया चाल रहे तांग इना तेन वह गई तिन साल मैं सो पीलोमेटर दे एरिये चे लेके जाने को डॉब शोब गयरा हुंदा है जा कोई पता लगदा है जी मुकसर हो गया कोट पूरा हो गया बठेंडा हां जी ओंदी है दिक्कत क्योंकि उदर तो में बच्चानू खाना दे रहा हुंदा है और जर डॉब जा टाइम हुंदा है क्योंकि आट नौ बच्चा भी केर करनी वी थोड़ा दिक्कत तांदी है पर चुलो है ता हुन राल मिलके जेकर फैमिली ची तुसी अरजस्ट करोगे ता थोड़ा बहुत सेक्रिवाइस ता करना ही परना है क्योंकि एक बच्चा हुंदा है उन वेना अच्छी तरह नही कवर कर पार है दो तिन साल दा डॉग ऐस्टरा हो जाना है तो अपना इंसान है उन दो फी मेल है तो उन्होंने जो बाहर जाना है पौटी करनी है सुशू करनी है तो मैंनों खड़ा होके हट जोड़ के दास्टिया मि ममा प्लीज गेट खोल दो असी बाहर जाना है जब कि वेपन गेट खोल गेटा वी रहा नाला है तो ममी चानुकी में बता लागया मैं कहने दास्टा जी बार एस्सोसियेशन धूरी के एडवोकेट गुर्दीप सिंग धालीबाल एसस मराहड और नवजीत सिंग बाठ की देखरिंग में हुए चुनावों में एडवोकेट र जिसमें से एडवोकेट राचीव सिंगला को 35 और उनके मुकाबले चुनाव लड़ रहे एडवोकेट बलजीत सिद्धू को 31 वोटे मिली जबकि एक वोट रध हो गई जिसके चलते एडवोकेट राचीव सिंगला चार वोटों से बार एस्सोसियेशन के चुनाव में पेता रहे एडवोकेट राचीव सिंगला ने कहा कि वे पहले की तरह हैं वकील भाई चारे की भलाई के लिए सरगर्म रहेंगी धूरी से हल्चल के लिए जस्वीर पान की रिपोर्ट अज लएक्सन होई है साधी बार्षेशन दे बिच बहत्तर टोटल बोटा सियां जिनना दे विचों 67 बोटा पोड होई या ते उनना दे विचों एक बोटा ऐस्टर हुई सब डिवीजन तलवंडी साबों के गाउं शेखुपूरा में किसानों की और से SBI बैंक के आगे धरना लगाकर रोश परदर्शन किया गया इस दुरान परदर्शन कारियों की और से जम कर नारे बाजी की गई भारती किसान यूनियन सिद्पूर के जंडे के नीचे लगाये धरने के दुरान परदान बलदेव सिंग ने बताया कि किसानों की इस बैंक में लिमिट बनी हुई है और किसानों की सेविंग खातों में पैसा होने के बावजूद भी किसानों की लिमिट खातों को डिफॉल्टर बना कर ज्यादा ब्याज की मार किसानों पर डाली जा रही है इस मामले सबंदी बैंक प्रवंधकों को और डिप्टी कमिशनर बठिंडा को शिकायत करने के बाद भी मामले का हल नहीं किया गया जिस कारण वे बैंक के आगे धरना दे रहे हैं उन्होंने कहा कि जब तक उनकी समस्या का हल नहीं किया जाता तब तक वे अपना संघर्ष जारी रखेंगे वहीं जब इस समंद में बैंक प्रवंधकों से बात की गई तो उन्होंने कैमरे के सामने बोलने से मना कर दिया और इस मामले को जल्द हल करने का अश्वासन दिया अश्वासन दिया जोल दे आए शी अपनी लेट खमाई है पर छे मीन तो असी जडिए लेट कमाई है पर शे मीन तो असी साड़ी लेट कमाउं दे बाव जूद आज सानु बहुत बड़ा जिड़ा एस गालदा तकलीप होई है कि साड़ी एस बरांचने सादे कसान जिड़े दफार्ट करते और दफार्ट करके साड़े खाते खराब करते साड़े खाते खराब करना कारना साड़ी ब्याज जिड़ा डबल पाया गया बठिंडा के प्रताब नगर के रहने वाले करीब आधा धर्चन प्रवासी मजदूर अपने घरों को ताले लगा कर स्सपी बठिंडा को चाबियां देने पहुंचे इस दोरान प्रवासी मजदूरों का कहना था कि उनके मोहले में कुछ लोगों द्वारा सरे आम गुंडागर्दी की जा रही है बार-बार पुलिस को शिकायत देने के बावजूद कोई भी कारेवाही नहीं की गई उल्टा उनकी और से प्रवासी मजदूरों को धमकाया जा रहा है जिस कारण वे स्सपी बठिंडा को अपने घर की चाबियां देने पहुंचे हैं क्योंकि पुलिस प्रशासन की और से उनकी सुरक्षा नहीं की जा रही जिस कारण मजबूरन उन्हें ये कदम उठाना पड़ रहा है इस मौके पर हिंदू महसाबा संगटन के संदली पाठक ने कहा कि पंजाब में प्रवासियों को लगातार डराया धमकाया जा रहा है और प्रशासन की और से कोई भी कारेवाई नहीं की जा रही उन्हें SSP बठिंडा द्वारा शाम तक गुंडागर्दी करने वाले लोगों के खिलाफ सक्त कारेवाई करने का विश्वास दिलाया गया है जिसके चलते उनकी और से फिर से अपने घरों को खोला जा रहा है वही दूसरी तरफ SSP बठिंडा जे अलन नचेलियन ने कहा कि ये मेट्रोमोनियल केस है इस समंदी पहले ही पुलीस द्वारा सिक होटो और उसके भाई के किलाफ मामला दर्ज किया जा चुका है ऐसी कोई बात नहीं हुई जिसमें प्रवासी मज़ूरों को धमकाया गया हूँ अब डिस्प्यूट दी कारण करके लेडी ने अपने ब्रदर नो बलाया गरते उत्ते इनन दी आपस में फैमली दी वची डिस्प्यूट होया लड़ाय जगड़ा वोगी सी ये जो महुला वाले हैं लड़ाय नो चड़ाना के लिए उत्ते गए जो लेडी दी ब्रदर आया अबोर से उन्होंने इनन भी तोड़ा गाली क्लोज करके उत्तों मौक होते चल लेगी हैं का उसकी लेकिन इन्होंने सन्नु कंप्लेंद इती है इस कंप्लेंद आफ आफ लोगल पॉलिस ने लेडी दे किलाफ और लेडी दे ब्रदर किलाफ आलड़ी प्रिवन्टिव आक्शन ले चुक हैं बाकि महटर अभी विचारा दिन है आज इनोंने संगटने वैसे ही सवित मि आगड़ा करता हूं जो यूपी भी भाले को कोई टार्गेट किया जाता है जैसे कोई बैक चलाते हैं या किसी कि लड़ाई जग रहा होता है कोई मेटर होता है खता यूपी भ्यार होता है जो शचो साब शुटा लेवल पर मुलाजी मंदिय पजा देता है हम भगबत मां बठिंडा पुलिस ने इरादतन कतल के मामले में भगोड़े व्यक्ति को मुंबई एरपोर्ट से ग्रिफतार करने में सफलता हसल की है इस समंद में जानकारी देती हुए ऐसे चो परम पारस सिंग चाहल ने बताया कि सुमित चाहबड़ा नामक व्यक्ति के खिलाफ थाना कैंट में इरादतन कतल और कई संगीन धाराओं के तहत मामला दर्च हुआ था और इस मामले में सुमित चाहबड़ा भगोड़ा हो गया था जिस समंदी बकायदा उनकी और से लुक आउट नोटिस जारी करवाया गया था गत दिनों सुमित चाहबड़ा जब दुबई से भारत मुंबई एरपोर्ट पहुंचा तो इसकी सूचना उने मिली जिसके बाद पुलिस ने मुंबई जाकर सुमित चाहबड़ा को गिर्फतार कर लिया और सडक मारक के माध्यम से मुंबई से बठेंडा लाया गया और उसे अदालत में पेश किया जा रहा है अधिर सोना जुबई उसे सी लोच जारी कर वाई सी की साथी पोलिस पार्टी ने बाहत वधिये कम कीता है सिद्ध शक्तिपीट श्री देवी तला मंदिर में जोगा परवियार की और से लंगर का योचन किया गया जिसमें प्रधान अमरजीत कोयल, परिक्षित वद्वा, दविंदर गुपता, चंद्र सहत आन्य पारिवारिक सदस्यों ने लोगों में लंगर वित्रित कर अपना सयोग दिया और अब अंत में हल्चल की गतिवितियों पर एक नजर फिर से, बठिंडा पुलिस ने नाजायज असला सप्लाई करने वाले एकारोपी को किया काबू चार पिस्तोल वा कार्थूस की बरामत जालंदर के घई नगर रोड पर स्थित ब्यूटी पार्लर में गन पॉइंट पर लूट की वार्दात को दिया गया अंजाम दो मुबाइल वन नकदी लेकर लुटेरे हुए फराज जालंदर के लंबा पिंट पुल के पास छोटा हातिया नियंत्रित वोकर ट्रेक्टे ट्राली से टकराया चालक ने कर रखा था नशा इसके साथ ही अब तक की गदी विदिया समाप्थ होती है और ताजा चानकरी के लिए देखते रहे हैं हाल्च